Hello all, welcome to Himachal Pradesh YouTube channel. बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का इस नए लेक्चर में, जहां पर हम हिस्ट्री सब्जेक्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। वो टॉपिक है फर्स्ट कार्नेटिक वॉर। देखिए, फर्स्ट कार्नेटिक वॉर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद हमें ब्रिटिश का राइज होता हुआ दिखता है इंडिया में, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके रिगार्डिंग काफ़ी कई बार क्वेश्चन पूछे भी गए हैं आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में। तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर एक भूमिका बनाती है जिससे हम देखते हैं कि ब्रिटिश किस तरीके से फ्रेंच को डोमिनेट करते हैं और उसके बाद फ्रेंच को आउट करते हैं फ्रॉम द इंडिया. ठीक है, और उसके बाद वो लोकल पावर्स को हटाकर इंडिया में एक बहुत ही बड़ा कॉलोनियल एम्पायर खड़ा करते हैं। तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनिएगा और इस लेक्चर को यूज करिएगा अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन में। ठीक है, शुरुआत करते हैं लेक्चर की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our YouTube channel, और इसके साथ साथ आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन करिए ताकि आपको हमारे वीडियोस की, हमारी पीडीएफ्स की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो देखिए, अब बात करते हैं सबसे पहले फर्स्ट कार्नेटिक वॉर की। तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर में सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये वॉर हुई किसके बीच में? तो ये वॉर हुई थी ब्रिटिश पावर्स के बीच में एंड द फ्रेंच के बीच में। ठीक है, तो ब्रिटिश एक साइड पर और फ्रेंच एक साइड पर, इन दोनों के बीच में वॉर हुई। लेकिन ये वॉर यूरोप में नहीं रही, ये वॉर यूरोप में नहीं हुई क्योंकि दोनों ही पावर यूरोपियन है, तो आपको लगेगा कि ये वॉर शायद यूरोप में ही होगी। ये वॉर इंडिया में होती है। ठीक है, तो एंग्लो फ्रेंच स्ट्रगल जाना जाता है इसको, क्योंकि ये वॉर फॉर सुप्रीमेसी थी। दोनों फॉरेन पावर ये चाहती थी कि वो इंडिया में अपना होल्ड इंक्रीज करें, इंडिया के इंटरनल मैटर्स में दखल दें और इंडिया को कंट्रोल करें। देखिए, अगर आप लोग सेवनटीन सेंचुरी के बारे में पढ़ते हैं, आप लोग एटीन सेंचुरी के बारे में पढ़ते हैं, तो आपको पता होगा कि वहां पर हमें मुगल एम्पायर का डिक्लाइन होता हुआ दिखता है। एक ऐसा मुगल एम्पायर जिसने लगभग दो शताब्दी तक इंडिया में रूल किया, काफी तगड़ा रूल किया। उसके बाद जब औरंगजेब की डेथ होती है तो मुगल एम्पायर डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे ही टाइम पर जो एक यूरोपियन ट्रेडर थे वो इंडिया में आते हैं ट्रेड करने, और वो इस मुगल एम्पायर की डिसइंटीग्रेशन का फायदा उठाते हैं इंडिया को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, तो declining Mughal authority and the weak regional power, जो मुगल अथॉरिटी के बाद जो रीजनल पावर्स आती हैं, अवध, बंगाल, हैदराबाद, इन तीनों को छोड़ के जितनी भी रीजनल पावर है वो काफी वीक हैं, आपस में लड़ती हैं। ये चाहती हैं कि हम अपना राज्य बड़ा करें, भले ही दूसरे का राज्य एकदम छिन्न भिन्न हो जाए, इनको कोई नेशनल आइडेंटिटी की परवाह नहीं थी। ठीक है, तो ये इनकेपेबल थी of safeguarding the commercial interest of European company. और जो यूरोपियन कंपनी थी उनका मेन काम क्या था? ट्रेड करना। तो अगर वो अच्छे से ट्रेड करना चाहती तो उनको इंडिया को कंट्रोल करना था। तो यहाँ पर एक जो वॉर है वो शुरू होती है ब्रिटिश के बीच में एंड फ्रेंच के बीच में, जिसका मेन एम क्या है? इंडिया में सुप्रीमेसी गेन करना, इंडिया में ज्यादा से ज्यादा कंट्रोल करना, ताकि वो अपना ट्रेड अच्छे से कर पाए। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो ग्राउंड है वॉर का, ब्रिटिश के बीच में एंड फ्रेंच के बीच में, ये सबसे पहले साउथ इंडिया में आपको देखने को मिलेगा। क्यों साउथ इंडिया में देखने को मिलेगा? क्योंकि अभी भी अगर हम देखें मुगल एम्पायर जब डिसइंटीग्रेट हो रहा है तो यहाँ पर अगर हम इंडिया की पूरी बात करते हैं तो ऊपर वाले पार्ट पर तो अभी भी मुगल एम्पायर है, ठीक है। यहाँ पर बंगाल बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, यहाँ पर अलीवर्दी खान है, मुर्शिद कुली खान है, ये नहीं एंटर करने देंगे ब्रिटिश को बंगाल में बहुत एक लेवल से ज़्यादा। यहाँ पर मराठा पावर्स हैं, यहाँ पर सिंधिया वगैरह हैं, भोसले वगैरह हैं ऊपर, तो अभी भी ऊपर ब्रिटिश को जो अटैक करना था वो डिफिकल्ट था। और यहाँ पर वो वैसे भी इसलिए कंट्रोल करना चाहते थे क्योंकि इस एरिया में उनका ट्रेड काफ़ी अच्छा हो सकता था, ठीक है। यहाँ पर पोर्ट्स थे, तो उन्होंने सबसे पहले कार्नेटिक वाला रीजन चुना। और आपको ध्यान रखना चाहिए कि कार्नेटिक आज वाला कर्नाटक नहीं है, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा। ये कार्नाटिक बेसिकली कोरोमंडल कोस्ट वाला रीजन है, जिसकी जो कैपिटल है उस टाइम पर वो आरकोट है, ठीक है। आरकोट, वेलोर, ये वाले रीजन कार्नाटिक में आते हैं। तो ये वाला जो पार्ट है कोरोमंडल कोस्ट का, इसको हम उस टाइम का कार्नाटिक जानते हैं, ठीक है। अब ये जो स्ट्रगल था ये साउथ इंडिया में क्यों हुआ है? क्योंकि साउथ इंडिया मेन सेंटर था फ्रेंच का, कहां पर? पुडुचेरी में। तो पुडुचेरी में फ्रेंच का सेंटर था, मद्रास में किसका सेंटर था? ब्रिटिश का। तो इनके सेंटर काफी क्लोज थे, तो इनके बीच में लड़ाई होने की शुरुआत काफी ज्यादा थी, चांसेस काफी ज्यादा थे। सिमिलरली साउथ में कोई एक बड़ी पावर नहीं थी कंट्रोल करने के लिए इनको, ठीक है। हैदराबाद का नवाब वीक होता जा रहा था, ठीक है। मैसूर इस टाइम पर ओडिया डायनेस्टी के कंट्रोल में था, तो यहाँ पर कोई एक बहुत बड़ी पावर नहीं थी जो इनको रोक पाती। इसके साथ साथ जो फ्रेंच थे उनमें एक नया ट्रेंड आता है कि वो इंटरनल पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया में दखल देना शुरू कर देते हैं और यहाँ पर लड़ाई होने के चांसेस काफी बढ़ जाते हैं। अब ये स्ट्रगल शुरू क्यों होता है, रीजन क्या है इस पर्टिकुलर फर्स्ट कार्नेटिक वॉर के पीछे? देखिए, हर एक वॉर में आपको तीन चार बातें पता होनी चाहिए। जब भी हम कोई भी वॉर पढ़ते हैं हिस्ट्री में तो हमें उसका कारण पता होना चाहिए, रीजन पता होना चाहिए कि वॉर हुई क्यों है। उसके बाद हमें उस वॉर का कोर्स पता होना चाहिए कि उस वॉर में बेसिकली हुआ क्या क्या था, कोई बहुत इंपॉर्टेंट बैटल तो नहीं हुई थी। फिर उस वॉर का जो एंड हुआ है वो कौन सी ट्रीटी से हुआ है, कोई ट्रीटी है वो हमें पता होनी चाहिए। और बाद में हमें पता होना चाहिए कि इस वॉर का सिग्निफिकेंस क्या है, उसका आउटकम क्या है और उसकी इंप्लीकेशन क्या पड़ी आने वाले टाइम पर। तो जो मेन रीजन था for the first Carnatic war वो इंडिया में नहीं लाई करता है, वो लाई करता है यूरोप में। देखिए, यूरोप में एक ऑस्ट्रियन एम्पायर है, वहां पर वॉर ऑफ सक्सेशन आती है। क्यों? क्योंकि हैब्सबर्ग एम्पायर का जो प्रिंस है वो मर जाता है और उसके बाद उसकी जगह पर कौन बैठेगा, इसके पीछे लड़ाई होनी शुरू हो जाती है। और वो एम्पायर इतना बड़ा होता है, उसकी जो रिलेटिव्स हैं वो इतने ज्यादा यूरोप में फैले होते हैं कि आपस में कंट्रीज आमने सामने आ जाती हैं। तो एक साइड पर ब्रिटिश होते हैं, एक साइड पर फ्रेंच होते हैं। तो उसी वॉर का जो यूरोप में चल रही होती है ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन, उसी का इन्फ्लुएंस हमें इंडिया में देखने को मिलता है। अब यहां पर शुरुआत कौन करता है वॉर की इंडिया में? देखिए, अंग्रेजों को पता है कि फ्रेंच के पास कोई इंडियन फ्लीट नहीं है, नेवियल नेवी फ्लीट नहीं है, तो ब्रिटिश सबसे पहले एक एग्रेसिव स्टांस अडॉप्ट करते हैं और वो कुछ शिप्स को, जो ट्रेड शिप्स थे फ्रेंच के, उनको एक्वायर कर लेते हैं, उनको डुबो देते हैं और उसके बाद जो फ्रेंच हैं वो अपनी रीइंफोर्समेंट मंगाते हैं मॉरिशस से, और मॉरिशस से फ्रेंच गवर्नर ला बॉडियान अपनी एक सहायता लेकर आते हैं और फ्रेंच फोर्स जो डुप्ले की होती है इंडिया में, डुप्ले उस टाइम पर फ्रेंच गवर्नर जनरल थे इंडिया के, उनको मदद प्रदान करते हैं। जैसे ही रीइंफोर्समेंट आती है, फ्रेंच अटैक करना शुरू करते हैं इंग्लिश को, और जो इंग्लिश का एक मद्रास के थोड़े से पास में ही एक फोर्ट था, फोर्ट जॉर्ज, उसको वो कैप्चर कर लेते हैं। उसके साथ साथ उसके आसपास का जो एरिया है वो 1746 तक ब्रिटिश के कंट्रोल में आ जाता है, तो फ्रेंच के कंट्रोल में आ जाता है। तो स्टार्ट कौन करता है वॉर की? ब्रिटिश। ब्रिटिश कुछ फ्रेंच के जो शिप है उनको डुबो देते हैं। लेकिन उसके बाद जैसे ही मॉरिशस से फ्रांस की रीइंफोर्समेंट आती है, फ्रांस ब्रिटिश के ऊपर काफी तगड़ा अटैक करता है। जब वॉर बढ़ रही होती है तो जो ब्रिटिश हैं वो नवाब ऑफ कर्नाटिक, क्योंकि ये वॉर कहां पर हो रही है, कर्नाटिक में हो रही है, कोरोमंडल कोस्ट पे हो रही है, तो वो नवाब ऑफ कार्नेटिक उस टाइम पर जो अनवरुद्दीन थे उनसे बोलते हैं कि आप हमें प्रोटेक्ट करो क्योंकि आपके एरिया में वॉर हो रही है। तो नवाब क्या कहता है कि मेरे एरिया में कोई हॉस्टिलिटी नहीं होनी चाहिए, कोई वॉर नहीं होनी चाहिए। नवाब फ्रांस को बोलता है कि प्लीज आप मद्रास को छोड़ दीजिए, जो आपने फोर्ट जॉर्ज पकड़ा है उसको छोड़ दीजिए। लेकिन फ्रांस वाले नहीं मानते हैं। अब ना आपको गुस्सा आ जाता है कि मेरी बात फ्रांस वाले क्यों नहीं मान रहे हैं। तो फ्रांस को सबक सिखाने के लिए एक आर्मी भेजी जाती है महफूज खान की लीडरशिप के अंडर अनवरुद्दीन के द्वारा। ये आर्मी दस हजार लोगों को कंप्राइज करती है और ये दोनों आर्मी, फ्रांस की आर्मी और अनवरुद्दीन की आर्मी जो कि महफूज खान लीड कर रहे होते हैं, इसको इन दोनों का मिलन होता है सेंट थॉमस जो एक प्लेस है नियर रिवर अद्यार वहां पर, ठीक है। और यहाँ पर एक बहुत ही फेमस वॉर होती है जिसको हम बैटल ऑफ सेंट थॉमस के नाम से जानते हैं। कौन सी दो आर्मी यहाँ पर मिलती हैं? एक नवाब अनवरुद्दीन की आर्मी जिसको लीड कर रहे हैं महफूज खान, ये बेसिकली ब्रिटिश की हेल्प करने आई है, और दूसरी तरफ है फ्रेंच आर्मी जिसको लीड कर रहे हैं कैप्टन पैराडाइज। देखिए कैप्टन पैराडाइज की आर्मी में सिर्फ 930 मेंबर होते हैं और महफूज खान की आर्मी में 10,000 लोग होते हैं। लेकिन जब लड़ाई होती है तो फ्रेंच आर्मी जो कि वेल ट्रेन्ड आर्मी है, जिसके पास काफी अच्छे एम्यूनिशंस हैं, ये दस हजार वाली आर्मी को आराम से हरा देती है। तो यहां से एक बहुत बड़ा लेसन आता है कि अगर आपकी आर्मी डिसिप्लिन्ड है, अगर आपकी आर्मी वेल ट्रेन्ड है, तो आप आराम से एक बड़ी इंडियन आर्मी को हरा सकते हैं, जिसको बाद में अंग्रेज भी यूज करेंगे, ठीक है। अब जब ये वॉर खत्म हो जाती है तो अनवरुद्दीन और बेचारा दुखी हो जाता है, लेकिन सेम टाइम पर क्या होता है कि ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन जो कि यूरोप में चल रही, चल रही होती है वो खत्म हो जाती है by the treaty of Aix la Chapelle, ठीक है, जो कि पेरिस में एक प्लेस है। और यहाँ पर दोनों जो पावर लड़ रही है यहाँ पर फ्रांस और ब्रिटेन, इनके बीच में एक संधि हो जाती है, एक ट्रीटी हो जाती है, जहां पर इंडिया में भी जो वॉर इनके बीच में चल रही है फर्स्ट कार्नेटिक वॉर, वो भी खत्म हो जाती है, ठीक है। तो जो मद्रास है वो इंग्लिश को वापस दे दिया जाता है फ्रांस के द्वारा, और फ्रांस नॉर्थ अमेरिका में लुइसबर्ग जो उनका प्लेस है वो वापस ले लेते हैं। तो ट्रीटी ऑफ ऐक्स ला चैपेल ये एक ट्रीटी है जिसके थ्रू फर्स्ट कार्नेटिक वॉर का एंड होता है। अब सिग्निफिकेंस क्या है फर्स्ट कार्नेटिक वॉर की? देखिए मिलिट्री सिग्निफिकेंस मैं आपको एक बार बता भी चुका हूं कि इस वॉर ने डेमोन्स्ट्रेट किया कि जो यूरोपियन ट्रूप्स हैं जो कि वेल ट्रेंड हैं, जिनके पास एम्यूनिशंस हैं, जो कि डिसिप्लिन्ड हैं, ये आराम से बड़ी इंडियन पावर को हरा सकते हैं, बड़ी इंडियन आर्मी को हरा सकते हैं, क्योंकि इंडियन आर्मी उतनी ट्रेंड नहीं है, उतनी इक्विप्ड नहीं है और उनमें कुछ मिलिट्री वीकनेसेस हैं, ठीक है। पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस क्या था?
कि जो डुप्ले थे उनको पता लग गया कि मैं अब धीरे धीरे जो इंडियन रूलर्स हैं इनके बीच में जो डिस्प्यूट है उनमें दखल दे सकता हूं और उसका फायदा उठा सकता हूं। ठीक है, अब यहां पर एक शुरुआत हो जाती है इस पर्टिकुलर वॉर के बाद, जहां पर हमें यूरोपियन इंटरवेंशन देखने को मिलेगी, यूरोपियन इंटरफेरेंस देखने को मिलेगा in the disputes of Indian rulers. ठीक है, तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर को हम इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं क्योंकि ये पावर, जो ये वॉर थी फर्स्ट कार्नेटिक वॉर, ये सिर्फ दो बड़ी यूरोपियन पावर्स के बीच में नहीं हुई, इसका इन्फ्लुएंस, इसका जो इफेक्ट है, आगे वाला जो इम्प्लीकेशन है, वो इंडियन रूलर्स पे भी हमें देखने को मिलेगा। वो बार बार अपने डिस्प्यूट्स को सॉल्व करवाने के लिए, अपने डिस्प्यूट में अपनी पावर को बढ़ाने के लिए इन दो नेशंस के पास भाग जाएंगे और ये दोनों नेशंस फिर बाद में लड़ाई करेंगे, जिसका अल्टीमेटली फायदा, लास्ट में फायदा, थर्ड कार्नेटिक वॉर के बाद जो फायदा होगा वो किसको होगा, ब्रिटेन को होगा। ठीक है, तो आप ये सभी वॉर्स ध्यान से पढ़ते रहिए, इनको अच्छे से नोट डाउन करते रहिए, इनकी ट्रीटी आपको पता होनी चाहिए। फर्स्ट कार्नेटिक वॉर के बाद कौन सी ट्रीटी हुई, ट्रीटी ऑफ आइक्स-ला-शैपेल, ठीक है, पेरिस में। अब कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं ताकि आपका टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाए। पहला क्वेश्चन है, the famous battle of Saint Thomas was fought in the year of 1764, 1761, 1746 या 1772। देखिए हमने पूरी फर्स्ट कार्नेटिक वॉर पढ़ी, यहाँ पर पीरियड क्या है 1746 से 48, ठीक है। तो आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन है जो 1746 से 1748 के पीरियड में लाई करता है, वो है 1746। तो ऐसा ही लॉजिक आपने पेपर में भी लगाना, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। Which of the following statements is are correct regarding first Carnatic war. आपको दो स्टेटमेंट दी गई हैं और आपको बतानी है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है regarding first Carnatic war. The war came to an end by the treaty of Madras. French forces in first Carnatic war was led by the governor La Bourdillon. आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखिए आप लोगों ने पढ़ा है कि जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर है, मैंने अभी बताया भी आपको, it came to an end by the treaty of Aix la Chapelle, जो कि कहां पर हुई है, पेरिस में, ठीक है। ट्रीटी ऑफ मद्रास यहां पर नहीं हुई है, ये ऑप्शन गलत हो गया। French forces in first Carnatic war was led by governor Dupleix, not La Bourdillon. La Bourdillon तो वो गवर्नर थे जो मॉरिशस से रीइंफोर्समेंट लेकर आते हैं, लेकिन ये फ्रेंच फोर्सेस को लीड नहीं कर रहे होते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। तो यहाँ पर कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, तो आंसर क्या बनेगा हमारा option D, neither one not two. अब आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। The main reason for the beginning of first Carnatic war was the American independence. नहीं, हम जानते हैं अमेरिकन इंडिपेंडेंस 1776 में हुई है, लेकिन फर्स्ट कार्नेटिक वॉर कब हुई है, 1746 से 48। फ्रेंच रेवोल्यूशन नहीं, क्योंकि 1789 में हुई है। डेथ ऑफ औरंगजेब 1707, ये भी नहीं हो सकता। तो ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन आपने पढ़ा भी अभी, ये राइट आंसर है ऑप्शन डी। तो इस तरीके से ही आपको सारे टॉपिक कवर करने हैं। अगर आप ऐसे ही टॉपिक्स पढ़ते रहे तो आपको काफी आसानी होगी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस क्रैक करने में, ठीक है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। I hope कि आपने कुछ नया सीखा होगा, आपको कुछ समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिए, या फिर आप हमें कॉल कर सकते हैं 8146207241 पर, या एक मेल ड्रॉप कर सकते हैं hello@edutap.co.in पर। This is all from my side friends. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।